Hello friends, Jarvis Campus welcomes you all. आज हम बात करने वाले हैं जो कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल्स पढ़े थे हमने कि किसको कॉन्ग्रुएंट कहते हैं और कॉन्ग्रुएंसी का मतलब हमने पढ़ा था, राइट। तो अभी ये ट्रायंगल्स को कॉन्ग्रुएंट बनाने के क्राइटेरियाज क्या है, यानी कि किस वजह से हम बोल सकते हैं कि ये दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट है एक दूसरे के, राइट। तो पहले तो हम बात करेंगे एक एक्सोम के बारे में। एक्सोम यानी कि आपको पता है कि उसको प्रूव नहीं करना होता है, वो हमें अपने आप स्वीकार लेना पड़ता है, राइट। तो यहाँ पे एक्सोम 7.1 है, क्या है वो देखते हैं। Two triangles are congruent if two sides and including triangle of one triangle is equal to two sides and including two sides and including angle of other triangle, right. तो इसको हम, ये एग्जाम 7.1 है, इसको हम S A S congruency rule भी कह सकते हैं, राइट। यहाँ पे क्या बोला गया है उसको अगर डिटेल में जानते हैं तो यहाँ पे हमें बोला गया है कि दो ट्रायंगल दिए गए, वो तब भी कॉन्ग्रुएंट होंगे जब उसकी दो साइड्स और इंक्लूडिंग वाला जो एंगल है उस उन दोनों साइड के इंक्लूड में जो एंगल बनता है वो वाला एंगल अगर इक्वल है तो। जैसे कि यहाँ पे एक एग्जांपल ले लेते हैं, triangle A B C and triangle D E F. तो ट्रायंगल ए बी सी में आप लोगों को यहाँ पे बोला गया था कि दो साइड्स और इंक्लूडिंग वाला एक एंगल इक्वल होना चाहिए, यानी कि यहाँ पे ए बी और डी ई इक्वल ले लेते, बी सी और ई एफ इक्वल ले लेते, और इंक्लूडिंग वाला जो एंगल है वो यानी कि बी और ई वो भी इक्वल है। तो यहाँ पे आप लोगों को ये तीन चीज़ यहाँ पे अगर इक्वल आ जाती है तो आप क्या बोल पाओगे, by S A S rule triangle A B C and triangle D E F is congruent, right. तो ये था हमारे एक एक्सोम। अभी ऐसे ही बहुत सारे एक्सोम भी है और थियरम भी है। उसमें हमारा थियरम नंबर 7.1 जो एक ऐसा ही एक रूल लेके आता है। यहाँ पे एस ए एस रूल पढ़ा था, वहाँ पे ए एस ए रूल है, यानी कि एंगल साइड एंगल वाला रूल है, और वो थियरम जो है वो हमें प्रूफ भी करना है। तो देखते हैं कि वो थियरम क्या है और वो कैसे प्रूव होगा, तो वो जानने के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए। Thank you.